हाई फ्रेंट्स वेल्कम बेक टू माई गाड़निंग चलेंग गाड़निंग इन टेन मिनिट्स आज मैं आपको दिखाऊंगा जस्मिन फ्लांट का प्रोनिंग किसे करते हैं वो जो गर्मियों की मौसमें खिलेगा ना बहुत सरे खुल खिलेगा उसमें यह सट्थे का मौसम जाने वाला है तो इसलिए आज जन्वरी का तुएल्क तरिक है तो यह दिखिए मेरा कितना बड़ा अजस्मिन का फ्लांट है एक मत कैसे लगा हुआ है तो मैं इसको बताऊंगा आपको कि कैसे इसका रूट प्रोनिंग करते हैं उसके बाद इसके ब्रांच की फ्रोनिंग क देखिए घ्ञा गाया चाहिए घ्ल दिक्रीं उसके पांटक तर harshly पुरानए मिट्टी अप्तु सब्लाइव रूट शुरिम करते हैं में कौन का भ्रोनिंग हो जिसके तो मोग्रा का प्लांट है जो एक बाद ग्रोऊ कर जए अच्छे में इसका करेंगा। कि करते यह ready से इसका कट्रण कर दूब उपर वाला रड़ाफ हिसको कट कर दूए जिसके बात में निया निया कर लेद अ कृइंप इसने फोल बस दो तिन रहा गया है उसका भी में कटिंग कर लोगा अभी दिखिए फ्रेंड्स मैंने यह सारे ब्रांचेसको कटिंग कर दिया है अभी बस इसमें थोड़ा सा खाद और मेक्टी भरना है यह जब मार्च में फ्लावरिंग करेगा तो उसके पीन महने पहले करीबबन उसका प्रोनिंग कर लेना चाहिए तो यह वाला देखिए यह जो ब्रांचे सब निकला है उससे इस ब्रांचे के सहाथ से में और निव फ्लांट्स भी ग्रो कर सकते हैं जैसे कि इसे मीटी में कटींग से बनाये हूआ है यह दिखिए इसका मैंने कटिंग कर लिया था जय नए अगल साओ सर्क व्लावैं होसागा मैं फिर से आपको अपने निव भीटिए कर सताओंगा तब तक लिए तो फ्रेंट्स देखिए यह मेरा जो जस्मिन मुग्रा के प्लांट के लिए खाद है इसमें सिफ सड़े हुए गोबर का खाद और कुछ मिट्टी मिले हुए हैं जिसको मैं ऐसे ही दे रहा हूँ थोड़ा सा देना क्योंकि 15 दिन के बाद फिर से देना है और उसके बाद यह बला मिट्टी में ने लाया हूँ तो इससे दे देना है उसके बाद उसे वाटरिंग कर देना है झाल झाल प्रवब कर देना है